नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं amit three mountain YouTube channel. आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे post office में सबसे ज़्यादा होने वाला time deposit scheme के बारे में। Time deposit scheme क्या है, fd कैसे करें और साथ ही साथ दो साल की फिक्स डिपॉजिट से महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट की तुलना करेंगे कि सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स आपको कौन से स्कीम में मिलने वाली है।
सबसे पहले time deposit scheme क्या है, इसके फीचर्स क्या हैं और इसके नए इंटरेस्ट के बारे में जानते हैं। Time deposit एक fd scheme है जिसमें आपको एक साल, दो साल, तीन साल और पाँच साल के लिए फिक्स करने की सुविधा मिल जाती है। फीचर्स की बात करें तो time deposit scheme भारत सरकार की स्कीम है, तो इसमें आपका पैसा 100% सुरक्षित रहता है। Post office time deposit new interest की बात करें तो मई 2023 से जून 2023 तक एक साल की time deposit में 6.8%, दो साल की time deposit में 6.9%, तीन साल की time deposit में 7% और पाँच साल की time deposit में साढ़े सात परसेंट का ब्याज आपको मिल जाता है।
दोस्तों, अब सबसे महत्वपूर्ण बात जान लेते हैं, जब आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो उस टाइम का interest rate से ही कैलकुलेट होकर ब्याज आपके खाते में जमा हो जाता है। चाहे बाद में इंटरेस्ट घटे या बढ़े, उससे आपके द्वारा किया गया फिक्स डिपॉजिट में कोई भी बदलाव नहीं होते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं, यदि नए interest rate के अनुसार यदि आप post office के time deposit में अभी मई और जून तक यदि आप fd करते हैं तो कितना मैच्योरिटी आपको मिलेगा। अभी एक लाख की fd में एक साल के बाद एक लाख छः हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये, दो लाख रुपए की fd यदि करते हैं दो साल के लिए तो हर साल आपको चौदह हज़ार एक सौ इकसठ रुपये आपके खाते में जमा होंगे, यानी दो साल के बाद आपको अट्ठाईस हज़ार तीन सौ बाईस रुपये मिलेंगे। तीन साल की fd यदि आप करते हैं तो तीन साल के बाद आपको तीन लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तिहत्तर रुपये मिलेंगे, जिसमें आपको इक्कीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन रुपये हर साल आपके सेविंग अकाउंट में जमा होते जाएंगे। पाँच लाख रुपए की fd करते हैं पाँच साल के लिए तो आपको पैंतीस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपये हर साल आपके सेविंग अकाउंट में जमा होते जाएंगे। टोटल आपको पाँच साल के बाद छः लाख उनासी हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों यह जो इंटरेस्ट है वह आपके प्रत्येक साल post office के सेविंग अकाउंट में जमा होता जाता है और फिक्स डिपॉजिट का समय पूरा होने के बाद मूलधन आपको आपके खाते में पूरा पूरा जमा हो जाएगा। यह तो बात हुई मैच्योरिटी की। यदि ज़रूरत पड़ गई तो आप अपने अकाउंट को यानी फिक्स डिपॉजिट को खाता खोलने के छः महीने के बाद ही बंद कर सकते हैं, अपना पूरा पैसा वापस आप निकाल सकते हैं। इस स्कीम में आप अनलिमिटेड रुपया जमा कर सकते हैं। वैसे इस स्कीम में एक हज़ार रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम डिपॉजिट की कोई भी लिमिट नहीं है। तो दोस्तों ये तो हमने जाना post office time deposit की बेनिफिट्स, फीचर्स और अभी नए इंटरेस्ट क्या चल रहे हैं, कितनी मैच्योरिटी आपको मिलेगी। चलिए अब जानते हैं इस अकाउंट को आप कैसे खुलवाएंगे post office में। सबसे ज़रूरी बात, post office का सेविंग अकाउंट होना आपके पास एक बहुत ही ज़रूरी है। यदि आपके पास post office का सेविंग अकाउंट है तो बड़ी आसानी से आप कोई भी fd scheme कर सकते हैं post office में। यदि आपके पास नहीं है तो post office का सेविंग अकाउंट खुलवाएं। उसके लिए आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट्स यानी PAN card, Aadhaar card, photo
और मोबाइल नंबर की आवश्यकता होती है। पहले आप सेविंग अकाउंट खुलवाएं, उसके बाद आप fd कर सकते हैं।
किसके किसके नाम से आप post office की time deposit में fd कर सकते हैं? कोई भी एक व्यक्ति के नाम से आप कर सकते हैं, साथ में दो या तीन व्यक्तियों के नाम से भी आप कर सकते हैं। आप अपने बच्चों के साथ मिलकर भी post office की time deposit में फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि हम post office की time deposit की तुलना post office की नए स्कीम महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट से करें तो time deposit टू ईयर में आपको 6.9% का इंटरेस्ट मिलता है, जिसमें आपको दो लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ बाईस रुपये की मैच्योरिटी मिलती है दो साल के बाद, जबकि महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट में साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट है और दो साल के बाद आपको दो लाख बत्तीस हजार चवालीस रुपये मिलते हैं। तो दोस्तों, interest rate काफी ज्यादा है एमएसएससी में।
post office की दो साल की time deposit बेहतर है या फिर post office की दो साल की महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट, इसकी कंपेयर की वीडियो नेक्स्ट आने वाली है। यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।